नमस्कार साथियों, आप सभी का प्रतिज्ञा क्लासेज के ऑनलाइन और डिजिटल प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन। आज हम आपके आर्मी जीडी और जो नर्सिंग असिस्टेंट का जो एग्ज़ाम होता है उसमें जो आने वाली साइंस और साइंस में भी फिजिक्स भौतिक विज्ञान के बारे में बात करेंगे। तो एक बार अपन देखते हैं साथियों कि आपकी जो आर्मी जीडी है उसमें साइंस के कितने क्वेश्चन आते हैं। तो देखना एक बार। तो साइंस है, अगर अपन आर्मी जीडी की बात करते हैं, आर्मी जीडी, उसमें जो आपके साइंस विज्ञान है उसके पंद्रह क्वेश्चन आते हैं। कितने आते हैं? पंद्रह क्वेश्चन। और प्रत्येक क्वेश्चन कितने नंबर का होता है साथियों? प्रत्येक क्वेश्चन आपके दो नंबर का होता है। कितने नंबर का? दो नंबर का। तो टोटल अंक कितने बनते हैं? तीस अंक। इसका मतलब जो आपका पेपर है सौ नंबर का होता है आर्मी जीडी का, उसमें से तीस नंबर का जो पोर्शन है वो साइंस का है, और सौ का तीस मतलब तीस परसेंट इस पेपर का वैल्यू है वो आपके साइंस विज्ञान निर्धारित करेगी। अब साथियों विज्ञान में तीन आपके अलग सब्जेक्ट होते हैं विज्ञान में। जैसे अपन आर्मी जीडी की बात करते हैं, साइंस की बात करते हैं, तो उसमें आपके सबसे पहले जीव विज्ञान बायोलॉजी पूछा जाता है। दूसरा सब्जेक्ट आपके रसायन विज्ञान केमिस्ट्री पूछा जाता है, और फिर आपके भौतिक विज्ञान physics पूछा जाता है। तो ये जो तीन सब्जेक्ट है उसके टोटल पंद्रह क्वेश्चन आपके आर्मी जीडी में आते हैं। आ गई बात समझ में? अगर अपन आर्मी जीडी की बात करते हैं तो पंद्रह क्वेश्चन में से कितने कितने जो क्वेश्चन है इन तीनों सब्जेक्ट के आते हैं, वो हालांकि कोई भी निर्धारित नहीं है। कभी कभार कुछ एग्जाम में कुछ एग्जाम ऐसे भी हो जिसमें बायोलॉजी के सात क्वेश्चन पूछ ले या केमिस्ट्री के तीन चार ही पूछे गए, फिजिक्स के तीन चार ही पूछे गए, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन अपन जो तैयारी करेंगे आपके Pratigya Classes के चैनल के माध्यम से, जो अपन आर्मी जीडी की तैयारी करेंगे उसमें अपन ये सोच के तैयारी करेंगे तीनों सब्जेक्ट के पाँच पाँच क्वेश्चन आएंगे। कितने? पाँच पाँच क्वेश्चन। जो, जो आपके पंद्रह क्वेश्चन साइंस के आते हैं ना, अपन को यही सोचना है कि उसमें पांच क्वेश्चन आपके बायोलॉजी के, पांच क्वेश्चन आपके केमिस्ट्री के और पांच क्वेश्चन आपके फिजिक्स के।
ठीक है, तो पाँच क्वेश्चन है वो आपके भौतिक विज्ञान के आते हैं, पाँच क्वेश्चन केमिस्ट्री के और पाँच बायोलॉजी का। हालांकि ये जो रेशियो है वो ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन अपन के माइंड में यही रखना है कि पाँच पाँच क्वेश्चन तीनों के पूछे जाएंगे। अब अपन बात करते हैं, अपन जो पढ़ेंगे वो सबसे पहले आपके भौतिक विज्ञान फिजिक्स पढ़ेंगे। तो भौतिक विज्ञान फिजिक्स क्यों पढ़ेंगे, इसके पीछे कारण है कि वो आपके आर्मी जीडी में भी पांच क्वेश्चन इसके आएंगे और जो आपके नर्सिंग असिस्टेंट का जो एग्जाम होता है, नर्सिंग असिस्टेंट एनए का जो एग्जाम होता है, उसमें भी फिजिक्स के पांच क्वेश्चन आते हैं। कितने क्वेश्चन आते हैं? पांच क्वेश्चन आते हैं। और नर्सिंग असिस्टेंट की जो फिजिक्स पूछी जाती है पांच क्वेश्चन, वो आपके आर्मी जीडी के जो क्वेश्चन होते हैं लगभग उनकी तरह पूछी जाती है। उनका जो लेवल है एक जैसा है। सामान्य भौतिक विज्ञान आपके बेसिक फिजिक्स पूछी जाती है। हालांकि नर्सिंग असिस्टेंट में आपके बायोलॉजी और केमिस्ट्री भी आती है, लेकिन वो इलेवन ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की आती है और उसके पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन आते हैं, वो अलग बात है। तो अपन आर्मी जीडी और जो नर्सिंग असिस्टेंट का जो कॉमन सब्जेक्ट है फिजिक्स भौतिक विज्ञान के बारे में आज से पढ़ना स्टार्ट करेंगे। तो अब मैं बात कर रहा हूं कि भौतिक विज्ञान में आर्मी जीडी में कौन कौन से टॉपिक पढ़ना है। एक बार मैं आपको सिलेबस लिखवा रहा हूं, उसके बाद अपन आज का टॉपिक पढ़ेंगे। तो आपके आर्मी जीडी और नर्सिंग असिस्टेंट दोनों की जो आपके फिजिक्स भौतिक विज्ञान है उसका सिलेबस मैं आपको बताने जा रहा हूं। इसमें आपको बेसिक फिजिक्स पढ़नी है, जो आपने आज तक टेंथ स्टैंडर्ड की जो भौतिक विज्ञान पढ़ी वही पढ़नी है। सबसे पहले अपन एक टॉपिक इसमें लेंगे। पहला टॉपिक आपके भौतिक राशियां एवं मात्रक। भौतिक राशियां एवं मात्रक, ठीक है। यहां से लगभग एक क्वेश्चन पक्का ही पूछा जाता है, क्योंकि जो पूरी फिजिक्स है उसमें कौन कौन सी भौतिक राशि उनके जो मात्रक होते हैं ऐसे ही मात्रक वो हमें पूछे जाते हैं। दूसरा, इसके बाद अपन पढ़ेंगे आपके सामान्य भौतिक विज्ञान बेसिक फिजिक्स। सामान्य भौतिक विज्ञान बेसिक फिजिक्स, इसमें अपन जो बेसिक फिजिक्स के जो टॉपिक होते हैं वो पढ़ेंगे, जैसे आपके दूरी एवं विस्थापन, ठीक है, चाल एवं वेग, चाल एवं वेग, ठीक है, त्वरण, बल, संवेग एवं आवेग, क्योंकि कभी कभार जो हमारे एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं वो बेसिक फिजिक्स से भी पूछे जा सकते हैं। ये नॉर्मल टॉपिक है जो आपने, जो आपकी नाइन्थ क्लास की जब आपने पढ़ाई की थी वहाँ पे टॉपिक सामान्य फिजिक्स के अंतर्गत आपने पढ़े होंगे। साथ ही मैं बार बार बता रहा हूँ कि आर्मी जीडी और nursing assistant की जो पाँच क्वेश्चन की जो फिजिक्स पूछी जाती है वो टेंथ स्टैंडर्ड लेवल की पूछी जाती है, सामान्य भौतिक विज्ञान पूछी जाती है। और वहाँ पे जो मैं टॉपिक आपको लिखवा रहा हूँ वही टॉपिक वहाँ बार बार पूछे जाते हैं, ठीक है। तो एक बार आप सिलेबस नोट कर लीजिए। उसके बाद अपन पढ़ेंगे न्यूटन की गति के नियम। न्यूटन की गति के नियम। उसके बाद अपन पढ़ेंगे गुरुत्वाकर्षण। गुरुत्वाकर्षण बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है भाई, ठीक है। इसके बाद अपन जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे आपके ताप एवं घनत्व। यहाँ से भी आपके क्वेश्चन आते हैं कि दाब और घनत्व जो टॉपिक है वहां से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके अलावा जो टॉपिक अपन को डेली लाइफ में दिखते हैं जैसे उष्मा एवं ताप, उष्मा एवं ताप ये भी आता है। फिर आपके ध्वनि, ध्वनि साउंड, ध्वनि एवं तरंग, ठीक है। फिर आपके विद्युत, विद्युत एवं चुंबक, जो विद्युत धारा आती है ना, विद्युत धारा और चुंबक, उससे भी आपको एग्जाम में पूछा जाता है। इसके बाद बहुत ही फिजिक्स का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है आपके प्रकाश। कौन सा प्रकाश? यहाँ से एक क्वेश्चन लगभग आने की संभावना है प्रकाश में से। हालांकि सारे के सारे टॉपिक है वो सब बेसिक भौतिक विज्ञान के, और कहीं से भी कोई क्वेश्चन आ सकता है, लेकिन प्रकाश महत्वपूर्ण है। आ गई बात समझ में। इसके बाद एक और टॉपिक बीच में रह गया, कार्य ऊर्जा एवं शक्ति। कार्य ऊर्जा एवं शक्ति। इतने जो दस टॉपिक है ये सारे के सारे दस टॉपिक आपको अच्छे से पढ़ने हैं। और ये दस टॉपिक अच्छे से आप Pratigya Classes के चैनल के माध्यम से जब आप पढ़ेंगे तो आपके जो फिजिक्स में पाँच में से पाँच जो क्वेश्चन है वो सही होंगे, ठीक है। तो अच्छे से पढ़ना चाहते हो, आज से आपके जो भी साथी है उनको ये बता देना कि जो भाई Pratigya Classes चैनल है उस पर जो आपके बहादुर सर है उन्होंने फिजिक्स की क्लास स्टार्ट कर दी है। तो आप इस वीडियो को अधिक से अधिक आगे शेयर कर दीजिए। और जो भी आपके साथी आर्मी जीडी और nursing assistant की तैयारी कर रहे हैं उनको फिजिक्स पढ़नी है तो वो इस चैनल के माध्यम से आप जुड़ सकते हैं।
इसके बाद साथ ही जो दस टॉपिक है, दस टॉपिक पढ़ने के बाद एक और टॉपिक बचता है कि जो फिजिक्स की जो महत्वपूर्ण खोजें और जो उपकरण है या कोई भी शाखाएं हैं उनके बारे में भी कभी कभार क्वेश्चन आता है। तो इसके बाद अपन लास्ट जो टॉपिक है वो एग्जाम के अंतिम टाइम में पढ़ना है। पहले कभी भी खोजे और उपकरण नहीं पढ़ना बेटा, ये रटने का टॉपिक है। हालांकि जब अपन दस टॉपिक पढ़ेंगे तो उसके अंदर कहीं ना कहीं खूब सारे उपकरण और खूब सारी खोजें बीच में अपन को याद हो जाएगी और जो बचेगी उसको अपन अंतिम समय में याद करेंगे। अभी इसका बिल्कुल भी ऐसे नहीं कि आप फिजिक्स पढ़ना स्टार्ट कर दो और ये आप टॉपिक लेके बैठ जाओ, ऐसा नहीं करना। ये अंतिम जब एग्जाम पास होते हैं ना उस समय पढ़ा जाता है। तो महत्वपूर्ण खोजें एवं उपकरण, तो ये ग्यारह टॉपिक अपन पढ़ेंगे साथियों। और इसमें से एक पढ़ने का क्रम होगा कि सबसे पहले अपन भौतिक राशि मात्रक पढ़ते हैं, क्योंकि इससे क्वेश्चन फिक्स से आना, और जो ज़्यादा मोर इम्पोर्टेंट टॉपिक है जिनसे ज़्यादा प्रबल संभावना, वो भी एक बार मैं बता देता हूँ कि एक तो यहाँ से क्वेश्चन आने की प्रबल संभावना है, ठीक है, एक आपके विद्युत में से क्वेश्चन आने की प्रबल संभावना है, और एक प्रकाश, ठीक है, ये बहुत, और एक गुरुत्वाकर्षण, ये चार पांच ऐसे टॉपिक है जिनसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन पढ़ने की प्रबल संभावना है। हालांकि सभी टॉपिक को अपन को अच्छे से पढ़ना है, किसी भी टॉपिक को हीन भावना से नहीं देखना है कि इससे क्वेश्चन नहीं आते मैं नहीं पढ़ूंगा तो आपको एग्जाम में समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। तो आपको सारे के सारे टॉपिक अच्छे से पढ़ने। अपन अब बात करते हैं आगे कि अपन आज की जो क्लास का अपना जो पहला टॉपिक है भौतिक राशि एवं मात्रक, उसकी शुरुआत करते हैं साथियों। देखना इधर, भौतिक राशि एवं मात्रक। तो भौतिक राशि और मात्रक है, इसमें सबसे पहले अपन बात करते हैं भौतिक राशि किसे कहते हैं। तो भौतिक राशि किसे कहते हैं, जैसे अपन बात करते हैं साथ एक छोटी सी चीज द्रव्यमान की बात करते हैं। तो द्रव्यमान की बात अपन करते हैं तो हमें पता कि जो द्रव्यमान है उसको अपन केजी में मापते हैं या ग्राम में मापते हैं। जैसे ये कोई चीज़ है पाँच केजी है या तीस ग्राम है, ऐसा अपन बात करते हैं, ठीक है। अगर अपन बात करते हैं लंबाई की, जैसे अपन बोलते हैं लंबाई, तो लंबाई का भी मापन अपन करते हैं कि नहीं करते? तो लंबाई का मापन अपन किस में करते हैं? तो लंबाई का मापन अपन सेंटीमीटर में भी कर सकते हैं, बड़ी है तो मीटर में कर सकते हैं, और छोटी लंबाई के लिए अपन एम एम मिलीमीटर का भी यूज कर सकते हैं। तो अपन अपन बात करें, जैसे बल की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं? बल की। तो बल का भी अपन मापन कर सकते हैं कि हमने कितना बल लगाया, तो अपन बल को मापते हैं न्यूटन में। किसमें मापते हैं? न्यूटन में। ऐसी राशियां जिन्हें मापा या तोला जा सकता है, ऐसी राशियां जिन्हें मापा या तोला जा सकता है वे क्या कहलाती है? भौतिक राशियां कहलाती है। जैसे अपन द्रव्यमान को तोल सकते हैं, लंबाई को अपन माप सकते हैं, बल को भी अपन माप सकते हैं, भार को अपन तोलते हैं न्यूटन में। तो ऐसी राशियां जिन्हें हम या तो माप सकते हैं या हम तोल सकते हैं, वे क्या कहलाती है? भौतिक राशियां कहलाती है। तो वे राशियां जिन्हें मापा या तोला जा सकता है वे क्या कहलाती है? भौतिक राशियां कहलाती है। अब आपको भौतिक राशियों की परिभाषा समझ में आ जानी चाहिए साथियों कि भौतिक राशियां किसे कहते हैं। वे राशियां वे राशियां जिन्हें मापा या तोला जा सकता है, वे राशियां जिन्हें मापा या तोला जा सकता है वे क्या कहलाती है? भौतिक राशियां कहलाती है। वे भौतिक राशियां कहलाती कहलाती। ठीक है, अब मेरी बात को आराम समझना। जैसे एग्जाम्पल कोई बात करें भौतिक राशियों की, भौतिक राशियों के एग्जाम्पल कौन से होते हैं? खूब सारे एग्जाम्पल है, द्रव्यमान, लंबाई, समय, ताप, उष्मा, कार्य, ऊर्जा, शक्ति, ठीक है, बल, खूब सारे भार, जो भी आपके मुंह से ऐसी भौतिक राशि निकले जिसे अपन या तो माप सकते या तोल सकते, तो वो पूरी भौतिक राशि बन जाएगी। तो जैसे कोई भी एग्जाम्पल लिख सकते हैं, द्रव्यमान, लंबाई, खूब सारे लिख सकते हैं। अब मेरी बात को आराम से समझना, फिजिक्स में दुनिया भर की भौतिक राशियां हैं, फिजिक्स में दुनिया भर की भौतिक राशियां, खूब सारी भौतिक राशियां हैं, लेकिन उनमें से फिजिक्स में सात राशियों को मूल भौतिक राशियां कहा गया है, फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी कहा गया है। तो मूल भौतिक राशियां मतलब फिजिक्स में जो भौतिक राशियां हैं उनकी उत्पत्ति कहीं ना कहीं मूल भौतिक राशियों से हुई है। तो मूल भौतिक राशियां क्या होती है या भौतिक राशियों कितने प्रकार होते हैं उनके बारे में अपन बात करते हैं। साथियों, ये जो आपके भौतिक राशि इनको अपन ने तीन भागों में बांटा है।
भौतिक राशियों कितने प्रकार होते हैं? तीन प्रकार। सबसे पहला है मूल भौतिक राशियां, ठीक है। दूसरा है आपके पूरक भौतिक राशियां, ठीक है। उसके बाद है आपके व्युत्पन्न भौतिक राशियां। भौतिक राशियां कितने प्रकार की होती है? तीन प्रकार की होती है, ठीक है। तो मूल भौतिक राशियां, पूरक राशियां और आपके व्युत्पन्न भौतिक राशियां। तो जो आपके मूल भौतिक राशियां हैं वो पक्का एग्जाम पूछेगा कि फिजिक्स में मूल भौतिक राशियां कितनी है साथियों? सात है। कितनी है? सात है। मूल भौतिक राशियां कितनी है? सात है। और इन सात मूल भौतिक राशियों के नाम आपको याद करने हैं। तो सात मूल भौतिक राशियां कौन सी है बताओ? जो अपनी डेली लाइफ में सामान्य भौतिक राशियां हैं वो सब की सब मूल भौतिक राशियां। जैसे अपन बात करते हैं कि सामान्य भौतिक राशियां, तो तीन शब्द अपन को सुनने में मिलता है, द्रव्यमान, लंबाई और समय। द्रव्यमान, लंबाई और समय, ये जो तीन भौतिक राशियां इनका अपन बहुत ही ज्यादा यूज करते हैं डेली लाइफ में। तो द्रव्यमान, लंबाई और समय। तो पहली भौतिक राशि है द्रव्यमान, दूसरी है आपके लंबाई और तीसरी है समय। ये तीन तो आराम से याद रहती है साथियों, क्योंकि ये बहुत ही तीन ऐसी भौतिक राशियां ये है वो आप डेली लाइफ में यूज करते हैं, सामान्यतः आराम से याद रह जाती है। तो द्रव्यमान, लंबाई, समय। और चौथी जो भौतिक राशि है वो कौन सी है साथियों? ताप। कौन सी है? ताप है। ताप का भी अपन डेली लाइफ में उष्मा, ताप, गर्मी, इसका भी अपन आराम से डेली लाइफ में यूज करते हैं, तो ये सामान्य हुई। पांचवी जो भौतिक राशि है साथियों, पांचवी भौतिक राशि है विद्युत धारा। कौन सी है? विद्युत धारा। विद्युत धारा एक मूल भौतिक राशि है, ध्यान रखना। के बाद आपकी छठी है ज्योति तीव्रता। क्या है? ज्योति तीव्रता, लाइट की तीव्रता। और सातवीं है आपकी पदार्थ की मात्रा। पदार्थ की मात्रा अपन किसमें मापते हैं साथियों? मोल में मापते हैं। तो ये जो सात मूल भौतिक राशि हमने पढ़ी है, इनके नाम आपको याद रखने बहुत ही जरूरी है, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ सात है और इनमें से आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा कि सात मूल भौतिक राशियां कौन कौन सी है, और निम्न में से कौन सी मूल भौतिक राशि है या निम्न में से कौन सी मूल भौतिक राशि नहीं है, ये आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। तो याद रखना बहुत ही सामान्य चीजें हैं। द्रव्यमान, लंबाई, समय, ताप, विद्युत धारा, पांच तो हो गई। फिर ज्योति तीव्रता और पदार्थ की मात्रा। आ गई बात समझ में। अब जो पूरक भौतिक राशियां हैं साथियों वो दो है।
कितनी है? दो है। फिजिक्स में पूरक भौतिक राशियां कितनी है? दो है। कौन कौन सी? आपके पहली है समतलीय कोण। समतलीय कोण मतलब आपको कोई एंगल मापना है, टू डी एंगल मापना है, तो वो समतलीय कोण है वो आपके पूरक भौतिक राशि। और समतलीय कोण का ऐसे ही मात्रक क्या होता है? समतलीय कोण किसमें मापा जाता है? रेडियन में। किसमें मापा जाता है? रेडियन में। हालांकि अपन कोण को डिग्री में भी मापते हैं, लेकिन डिग्री है वो समतलीय कोण का ऐसे ही मात्रक नहीं है, वो अन्य मात्रक है। समतलीय कोण का ऐसे ही मात्रक रेडियन है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा एक है ठोस या घनीय कोण, ठोस या घनीय कोण, ठीक है। ठोस या घनीय कोण का मतलब क्या है? आपको थ्री डी एंगल मापना। क्या मापना है? थ्री डी एंगल मापना। जैसे तो थ्री डी एंगल मापना है, थ्री डी एंगल का मतलब क्या साथियों? थ्री डी एंगल का मतलब ये एंगल मापना आपको, ये वाला, ठीक है, जो एक्स वाई और जेड तीनों अक्ष पे बनता हो। थ्री डी एंगल मापने के लिए अपन किस भौतिक राशि का यूज करते हैं? ठोस या घनीय कोण, और ये पूरक भौतिक राशि है। और इसका ऐसे ही मात्र क्या होता है? स्टेरेडियन। क्या होता है? स्टेरेडियन। अब आपको बात समझ में आ गई होगी कि फिजिक्स में हमें जो भौतिक राशियां हैं उसमें से सात मूल भौतिक राशियों के नाम याद रखने हैं और फिर दो पूरक भौतिक राशियों के नाम रखने हैं। बाकी जो भी बचा वो सारी की सारी क्या है? उत्पन्न भौतिक राशियां। सारी की सारी क्या है साथियों? उत्पन्न भौतिक राशियां। इसके अलावा जो भी फिजिक्स में भौतिक राशियां बची वो सारी की सारी आपके व्युत्पन्न भौतिक राशियां हो जाएगी। अब मेरी बात को आराम समझना, सात मूल भौतिक राशि और दो पूरक राशि नौ ही याद करनी, बाकी आपको कुछ याद नहीं करना है। अब व्युत्पन्न भौतिक राशियां पढ़ लेते देखना। जैसे अपन बात करते हैं चाल का, इसकी बात करते हैं, चाल की बात करते हैं। चाल एक भौतिक राशि है, रो भी कौन सी है? व्युत्पन्न भौतिक राशि है। सर ये व्युत्पन्न भौतिक राशि बनी कैसे? देख रहे हैं इधर मैं समझा देता हूँ। चाल का फॉर्मूला होता है दूरी बटा समय, दूरी बटा। फिर एक बात बताओ, दूरी क्या है? सर दूरी एक प्रकार की लंबाई है। दूरी एक प्रकार की क्या है? लंबाई है। दूरी एक प्रकार की क्या है? लंबाई है। दूरी एक प्रकार की क्या है? लंबाई है। और समय, समय तो समय होता है। ऊपर क्या आ रहा है? चाल के फॉर्मूला ऊपर क्या आ रहा है? लंबाई। नीचे क्या आ रहा है? समय। अगर आप लंबाई और समय को देखोगे तो ये दोनों के दोनों क्या है साथियों? ये दोनों के दोनों आपके मूल भौतिक राशियां हैं। लंबाई भी आपके मूल भौतिक राशि है और समय भी आपके मूल भौतिक राशि है। लंबाई भी आपके मूल भौतिक राशि है और समय भी आपके मूल भौतिक राशि है। इसका मतलब व्युत्पन्न राशियों की उत्पत्ति मूल भौतिक राशियों से ही होती है।
दो मूल भौतिक राशियाँ एक दूसरे से गुणा हो जाए या एक दूसरे के भाग में चली जाए या जुड़ जाए तो उनसे किसकी उत्पत्ति होती है? व्युत्पन्न भौतिक राशियों की उत्पत्ति होती है। ये आपको बात समझनी है, ये आपको बात समझनी है कि व्युत्पन्न भौतिक राशियों की उत्पत्ति किससे होती है? मूल भौतिक राशियों से। इसका मतलब सारी की सारी व्युत्पन्न भौतिक राशियाँ किससे मिलकर बनी है? मूल भौतिक राशि से बनी है। जैसे चाल बना है लंबे और समय से चाल बनेगा, इसी प्रकार खूब सारी भौतिक राशियाँ बनी है। अब आपको पता चल गया कि सात मूल भौतिक राशियाँ और दो पूरक राशियाँ के अलावा आपको कुछ याद नहीं करना, बाकी सारी की सारी कौन सी राशियां हैं? व्युत्पन्न राशियां। तो खूब सारे एग्जाम्पल है व्युत्पन्न राशियों के, वेग, त्वरण, बल, संवेग, आवेग, ये सारे के सारे क्या हैं? व्युत्पन्न राशियां। तब आपको ये कहानी समझ में आ गई होगी कि भौतिक राशि अपन किसे कहते हैं और इनके क्या प्र, कितने प्रकार होते हैं, कौन कौन से होते हैं और मूल भौतिक राशियां कौन सी है। इसमें अभी आपको जो याद करने वाली बात है कि मूल भौतिक राशियां कौन कौन सी होती है, सातों आनी चाहिए, पूरक राशि आनी चाहिए, ठीक है। और इससे आपका एक सवाल हो जाएगा कि निम्न में से कौन सी भौतिक राशि आपकी मूल भौतिक राशि और कौन सी नहीं है, ऐसा क्वेश्चन यहाँ से सॉल्व हो जाएगा। अब आगे बढ़े अपन, आगे की बात करते हैं। आगे देखना साथियों, जो ये आपके भौतिक राशियां हैं इनका दिशा के आधार पर और वर्गीकरण किया गया है। हालांकि मैंने अभी बताया था कि भौतिक राशियां तीन प्रकार की होती है, बिल्कुल सही है, लेकिन दिशा के आधार पर इनको और बांटा गया है। तो दिशा के आधार पर भौतिक राशियों का वर्गीकरण, आपने नाम सुना भी होगा, दिशा के आधार पर भौतिक राशियों का वर्गीकरण, ठीक है। दिशा के आधार पर भौतिक राशियों को दो भागों में बांटा गया है, एक अदिश जिसे अपन कहते हैं स्केलर क्वांटिटी, ठीक है। सवाल आते हैं निम्न में से कौन सी अदिश राशि है, और एक होती है आपके सदिश राशि वेक्टर। देखो इंग्लिश में जो इंग्लिश वर्जन वो कोस्ट इसलिए लिख रहा हूँ ताकि कभी कभार ये भी एग्जाम आ जाता है कि निम्न में से कौन सी वेक्टर राशि है। तब आपको पता है वेक्टर का मतलब क्या होता है सदिश, और स्केलर का मतलब क्या होता है अदिश।
अब ये दिशा के आधार पर जो भौतिक राशियों को दो भागों में बांटा गया है, ये क्या होता है, कौन सी अदिश है कौन सी सदिश है। सबसे पहले इनको समझते हैं, इनकी परिभाषा कैसे बनेगी। तो परिभाषा है साथियों, जो इनके नाम है उनमें इनकी परिभाषा छिप रखी है। अदिश, इस मतलब दिशा, और आ मतलब बिना। आ आ किसके किसके लिए आता है, कोई चीज नहीं होती है तो बिना दिशा के। ऐसी भौतिक राशियां जिसमें दिशा नहीं होती है, ऐसी भौतिक राशियां जिनमें दिशा नहीं होती है। तो कोई भी भौतिक राशि है उनमें दिशा नहीं होती, लेकिन परिमाण तो होता ही है। अपन जैसे द्रव्यमान की बात करें, द्रव्यमान अपन पाँच के जी तो लिखते हैं नहीं लिखते? द्रव्यमान को अपन क्या लिखते हैं? द्रव्यमान को अपन लिखते हैं पाँच के जी। तो पाँच के जी इसका क्या है? परिमाण है। क्या है? परिमाण। ठीक है, तो परिमाण तो होता ही है, दिशा हो या नहीं हो। तो ऐसी भौतिक राशियां, ऐसी भौतिक राशियां जिनमें परिमाण होता है परंतु दिशा नहीं होती है, ऐसी भौतिक राशियां जिनमें परिमाण होता है लेकिन दिशा नहीं होती है। देखो अदिश, अदिश का मतलब बिना दिशा के, तो परिमाण तो अनिवार्य है, कोई भी भौतिक राशि उसमें परिमाण तो होगा, बिना परिमाण के वो भौतिक राशि बनेगी कैसे? ऐसी भौतिक राशियां जिनमें परिमाण होता है लेकिन दिशा नहीं होती है, वे क्या कहलाती है? अदिश राशियां कहलाती है। अगर सदिश की बात करें तो इसके सबसे दिश मतलब दिशा और स का मतलब साथ। ऐसी भौतिक राशियां जिसमें दिशा भी साथ में होती है, दिशा भी दी जाती है, वो क्या कहलाती है? आपकी सदिश राशियां कहलाती है। तो परिमाण तो होता ही है, परिमाण तो सब में होता है। ऐसी भौतिक राशियां जिनमें परिमाण के साथ साथ दिशा भी होती है वो क्या कहलाती है? सदिश वेक्टर राशियां कहलाती है। अब आपको कहानी समझ में आ गई होगी, सारा खेल क्या है? सारा खेल शब्दों का है। अदिश मतलब बिना दिशा के, तो ऐसी भौतिक राशियां जिनमें परिमाण होता है लेकिन दिशा नहीं होती है, और ऐसी भौतिक राशियां जिनमें परिमाण के साथ साथ दिशा भी होती है वे क्या कहलाती है? सदिश राशियां। अब मेरी बात आराम से समझना चाहते हो कि कौन सी भौतिक राशि सदिश है और कौन सी भौतिक राशि अदिश है। तो सबसे पहले आप इस क्वेश्चन को सही करने के लिए मैं एक, आपको एक ट्रिक बता रहा हूँ, वो ट्रिक है उसको याद कर लीजिए तो आपका काम कहीं ना कहीं बन जाएगा। आगे बात, उसके बाद में कंसेप्ट भी बताऊंगा कि सदिश अदिश का कैसे पता चलता है। लेकिन एक बार आप अदिश तथा सदिश की पहचान करने के लिए जो मैं ट्रिक बता रहा हूँ उसको समझ लीजिए। पहले अदिश स्केलर की अपन ट्रिक समझते हैं। ट्रिक मैं याद भी करवा दूंगा, ये ट्रिक कैसे याद करनी। तो इसकी ट्रिक है, उसका दाल एमएससी से आता है।
उसका दाल एम एस सी से आता है। मतलब ये ट्रिक क्या कहती है? ये ट्रिक ये कहती है कि उसका दाल एम एस सी से आता है। एम एस सी क्या होता है? तो साथियों जो साइंस के जो बंदे होते हैं ट्वेल्थ के बाद एक कोर्स करते हैं यूजी का, ठीक है, वो करते हैं बीएससी। क्या करते हैं? बीएससी। और बीएससी के बाद पीजी का कोर्स क्या होता है? एमएससी। क्या आपको समझना पहले तो माइंड। तो कोई मास्टर है, उसने एमएससी कर रखी है और वो एमएससी की वजह से कहीं पे पढ़ा रहा है, उसके घर पे जो दाल आ रही है उस एमएससी की वजह से आ रही है, क्योंकि उसने एमएससी की और वो बच्चों को पढ़ा रहा, दाल आ रही है, पैसे मिल रहे हैं। यही आपको समझना कि उसका दाल एमएससी से आता है, उसका दाल एमएससी से आता है। उसने कोर्स किया एमएससी, एमएससी और वहां से दाल आ रहा, ठीक है, तो उसका दाल एमएससी से आता है। तो अब देखो, अब आपको ये ट्रिक तो याद रह जाएगी, माइंड में रह जाएगी कि उसका दाल एमएससी से आता है। ऊ का मतलब है उष्मा या ऊर्जा, ठीक है। स का मतलब क्या है? समय। स का मतलब क्या है? समय, ठीक है। और क का मतलब है कार्य। क का मतलब क्या है? कार्य। का का मतलब है दाब और ल का मतलब है लंबाई, ठीक है। एम, एम मतलब मास, मास मतलब द्रव्यमान, द्रव्यमान को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? मास बोलते हैं। एस का मतलब स्पीड, एस का मतलब क्या है? स्पीड, स्पीड मतलब चाल। और सी का मतलब क्या है? करंट। सी का मतलब क्या है? करंट। करंट मतलब धारा, विद्युत धारा, ठीक है। यहां तक तो समझ में आ गया कि से का कोई अर्थ नहीं है। और आ का मतलब है आयतन और ता का मतलब है ताप। ता का मतलब क्या है? ताप। तो ये जो अपने भौतिक राशि लिखी है वो सारी की सारी क्या है? आपके अदिश राशियां हैं। सारी की सारी क्या है? अदिश राशियां। वे राशियां, वे राशियां जिनमें परिमाण तो होता है लेकिन दिशा नहीं होती, इन सब में परिमाण है। जैसे अपन बात करें ऊर्जा का तो जूल है लेकिन उसकी ऊर्जा की कोई दिशा नहीं है, तो अदिश राशि बन गई। तो उसका दाल एम एस सी से आता है, ये आपको याद रखना है। जिसमें ऊ का मतलब है उष्मा या ऊर्जा, ठीक है। स का मतलब है समय, का का मतलब है कार्य, ता का मतलब दाब और ल का मतलब लंबाई, और एम का मतलब मास द्रव्यमान, एस का मतलब स्पीड चाल, और आपके सी का मतलब करंट विद्युत धारा, और आ का मतलब आयतन और ता का मतलब ताप। ये ग्यारह भौतिक राशि इस ट्रिक में शामिल हो गई है और आप आराम से इनके नाम याद कर सकते हैं और यहाँ से आपके सवाल, इस ट्रिक अगर आपके माइंड में घूम रही तो आपका सवाल आराम से सही हो जाएगा। अब अपन सदिश राशि जो वेक्टर भौतिक राशि है उनकी एक ट्रिक पढ़ते हैं और वो ट्रिक और ये ट्रिक दोनों पढ़ने के बाद आपका जो अदिश सदिश की पहचान वाला जो क्वेश्चन है वो उसका लगभग मामला बन जाएगा। इसकी जो ट्रिक है वो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। उसका जो ट्रिक है वो है कि बलराम को भारी विषुवत रेखा से संकोच आता है। क्या ट्रिक है? बलराम कौन थे? बलराम कृष्ण भगवान के भाई थे, ठीक है, वहां से आपको याद रखना है। ट्रिक है बलराम को, बलराम को भारी विषुवत, विषुवत रेखा से संकोच आता है, है कि नहीं? तो ये ट्रिक याद कैसे करनी है देखो, पहले तो कोई भी ट्रिक अपन पढ़ते तो वो आपके माइंड में आनी चाहिए, क्योंकि जब तक ट्रिक ही माइंड में नहीं आएगी तो आप भौतिक राशि कैसे कि भाई ऊ का अर्थ क्या होता है, स का अर्थ क्या होता है, कैसे पहचान करें। तो ट्रिक माइंड में उसके लिए कुछ ना कुछ क्लू आपको साथ में ऐड करना पड़ेगा। तो बलराम कौन थे? कृष्ण भगवान के भाई थे। और कृष्ण भगवान है तो अपने आप में श्रेष्ठ थे, पूरी पृथ्वी पर भ्रमण कर सकते, किधर भी घूम सकते थे। तो बलराम भी पावरफुल होंगे, वो किधर भी घूम सकते थे, ऐसा समझना है। तो अपनी पृथ्वी में एक तो देखो ध्रुव होता है, उत्तरी ध्रुव और दक्षिण ध्रुव, और एक बीच में होती है विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा, है कि नहीं? विषुवत रेखा और भूमध्य रेखा। और अपन आगे पढ़ेंगे विषुवत रेखा पर जाने पर भार कम होता है, अपना जो भार क्या हो जाता है, घट जाता है। तो बलराम कभी भी नहीं चाहते कि उनका भार घटे, इस कारण जो बलराम है उनको इसी कारण आ रहा भारी भार घटता है, इस कारण भारी विषुवत रेखा, भारी विषुवत रेखा पर जाने पर क्या आता है, संकोच आता है। उनके मन में संकोच आता है कि मैं भारी विषुवत रेखा पर नहीं जाऊंगा। तो बलराम को भारी विषुवत रेखा, जो भूमध्य रेखा होती है ना, भारी विषुवत रेखा पर जाने पर क्या आता है, संकोच आता है। ये आपके माइंड में फिट करना आपको। तो ये अब ट्रिक समझ में आ गई कि बलराम को, बलराम को भारी विषुवत रेखा पर जाने पर क्या आता है, संकोच आता है। अब आपको समझना कि बल, बल का है बल तथा बल आघूर्ण, दो भौतिक राशि यहां से आती है, बल तथा बल आघूर्ण, ये दोनों कैसी सदिश राशि है, दोनों दिशा होती है, ठीक है। बाकी राम का कोई अर्थ नहीं है यहाँ पे, को का कोई अर्थ नहीं है। भारी मतलब भार, भार एक आपके सदिश राशि, यहाँ से आपको पता चल जाएगा। फिर विश्वत, विषुवत, तो विषुवत में विष का मतलब है विस्थापन, ठीक है। वह का मतलब है वेग और त का मतलब है त्वरण। अब तीन भौतिक राशि यहाँ पे आगे, विस्थापन, वेग और त्वरण, ये कैसी राशियां हैं? सदिश राशियां हैं। इसके अलावा इसका कोई अर्थ है नहीं, ठीक है, इसका कोई अर्थ है नहीं। और स, त का क्या? संवेग, संवेग भी कैसी राशि है, इसका कोई अर्थ है नहीं। आ का मतलब है आवेग, इसका कोई अर्थ है नहीं। तो ये इतनी सारी भौतिक राशि यहाँ पे इस ट्रिक में आपके आ जाएगी कि बलराम को भारी विषुवत रेखा से क्या आता है? संकोच आता है। बलराम को भारी विषुवत रेखा से क्या आता है? संकोच आता है। तो अब आपको समझ में आ गई कि ये जो भौतिक राशि आ रही सारी की सारी क्या सदिश राशियां, अर्थात इन भौतिक राशियों में परिमाण के साथ साथ क्या है? दिशा भी है। परिमाण के साथ साथ क्या है? दिशा भी है। आ गई बात समझ में? तो यहाँ तक सारी की सारी कहानी अब आपको समझ में आ जानी चाहिए कि जो भौतिक राशियाँ हैं, पहले हमने उसके तीन प्रकार पढ़े थे, उसमें आपको मूल भौतिक राशियाँ सात होती है, उनके नाम याद करने हैं। उसके बाद दिशा के आधार पर भौतिक राशियाँ कितने प्रकार की होती है, दो प्रकार की होती है, अदिश तथा सदिश के बारे में आपको पढ़ना है। आ गई बात समझ में? ये सारी की सारी कहानी आप तो नोट कर लीजिए। उसके बाद अपन आगे बढ़ते हैं और अपन समझते हैं कि किसी भौतिक राशि का जो मात्रक है वो कैसे निकाला जाता है। आगे बात समझ तो इसको एक बार नोट करें आप। तो फिर आगे बढ़ते साथियों, अब अपने भौतिक राशि जो शब्द है टॉपिक उसको पढ़ा, अभी इसके मात्रक निकालना भी सीखेंगे, तो आराम से समझना। मात्रक को अपन क्या कहते हैं? यूनिट भी कहते हैं। क्या कहते हैं? यूनिट। यहाँ से भी कभी कभार आपके में मात्रक पूछे जाते हैं। मैं आपको मात्रक बनाना सिखाऊंगा, ठीक है। सारे मात्रक रटना जरूरी नहीं है, मात्रक बने जा सकते हैं, ये आपको बात समझ में आनी चाहिए। तो जैसे अपन बात करते हैं कि अपन जैसे कोई लिखते हैं, जैसे मैंने एक शब्द लिखा, ऐसे समझो, मात्रक होते क्या पहले समझना।
जैसे मैंने लिखा पांच, पांच लिखा, अब मैं आपको पूछूं कि पांच किस भौतिक राशि को प्रदर्शित करता है, आप क्या बता पाएंगे? बिल्कुल नहीं बता पाएंगे, क्योंकि पता ही नहीं चल रहा पांच क्या है। लेकिन जैसे मैं इस पांच के पीछे मीटर लिखता हूं, तब आप बताओगे सर पांच मीटर, सर आप लंबाई की बात कर रहे हो। फिर मैं लिखूं पांच केजी, क्या लिखूं? पांच केजी। आप तुरंत बोल दोगे सर आप द्रव्यमान की बात कर रहे हैं। मैं लिखूं पांच न्यूटन, आप बोलोगे सर आप बल की बात कर रहे हैं। तो कोई भी भौतिक राशि है उसको प्रदर्शित करने के लिए मात्रक का उपयोग अपन करते हैं। मात्रक ही उस भौतिक राशि की पहचान होती है। ये आपको बात समझनी है। आ गई बात समझ में? अब मेरी बात को आराम से सुनना कि मात्रकों की जो पद्धतियां हैं अलग है। जैसे आप बोलते हो कि फलानी भौतिक राशि का ऐसे ही मात्रक बताओ, फलानी भौतिक राशि का आप सीजीएस पद्धति में मात्रक बताओ, है कि नहीं? तो वो मात्रकों की भौतिक राशि पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले जो सात मूल भौतिक राशि है उनके आप ऐसे ही मात्रक आपको याद करना है। बाकी कुछ याद नहीं करना। बाकी जितनी भी भौतिक राशि है उनके मात्रक अपन बनाना सीखेंगे, लेकिन सिर्फ और सिर्फ आपको सात मूल भौतिक राशियों के मात्रक आपको याद करने। तो देखना चाहते हो, मैं सात मूल भौतिक राशियों के मात्रक एक बार लिख रहा हूं। अभी हमने पढ़ा कि मूल भौतिक राशियां कौन कौन सी है, सात आपको याद करनी है। सात मूल भौतिक राशियां, पहली आपने पढ़ी द्रव्यमान, दूसरी आपने पढ़ी लंबाई, तीसरी आपने पढ़ी समय, चौथी आपने पढ़ी ताप, पांचवी आपने पढ़ी विद्युत धारा, ठीक है, छठी आपने पढ़ी आपके ज्योति तीव्रता, ज्योति तीव्रता, और सातवीं पढ़ी पदार्थ की मात्रा, पदार्थ की मात्रा। सात मूल भौतिक राशियों के मात्रक याद करने हैं, इनके जो ऐसे ही मात्रक हैं आपके लिए। तो द्रव्यमान का ऐसे ही मात्रक क्या होता है? किलोग्राम। द्रव्यमान का ऐसे ही मात्रक क्या होता है? किलोग्राम केजी। लंबाई का ऐसे ही मात्रक क्या होता है? मीटर। क्या होता है? मीटर। सबको पता है मीटर होता है लंबाई का ऐसे ही मात्रक, सामान्य सी बात है। समय का ऐसे ही मात्रक क्या होता है? सेकंड।
अच्छा, ताप का ऐसे ही मात्रक एग्जाम में पूछा जाता है। सामान्य अपन ताप को डिग्री सेल्सियस या डिग्री फ़ारेनहाइट में मापते हैं और वहां से अपन को ऐसा लगता है कि ताप का ऐसे ही मात्रक डिग्री सेल्सियस डिग्री फ़ारेनहाइट होना चाहिए, लेकिन साथ ही ऐसा कुछ भी नहीं है। ताप का ऐसे ही मात्रक केल्विन है। कौन है? केल्विन है। और ये एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, ताप का ऐसे ही मात्रक कौन है? केल्विन। केल्विन को अपन के से प्रदर्शित करते हैं। विद्युत धारा का ऐसे ही मात्रक कौन है? एम्पियर। कौन है? एम्पियर। ठीक है। ज्योति तीव्रता का मात्रक एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। पहले तो अपने को समझ में आता नहीं कि ज्योति तीव्रता होती क्या है। तो ज्योति तीव्रता का मतलब है, ज्योति का मतलब होता है प्रकाश और तीव्रता का मतलब होता है इंटेंसिटी। जैसे आप ट्यूबलाइट लगा रहे हो और ट्यूबलाइट के पास आप अपने हाथ को लेके जाना, तो आप देखते हो कि जैसे पास लेके जा रहे हो तो आपके हाथ पर ज़्यादा चमक आ रही है ट्यूबलाइट की और दूर जाने पर थोड़ी धीमी चमक आ रही है। तो ये जो चमक उत्पन्न हो रही है इसी को अपन बोलते हैं ज्योति तीव्रता, इंटेंसिटी। लाइट की इंटेंसिटी कितनी, तीव्रता कितनी है। ठीक है। और इसका ऐसे ही मात्रक क्या है? कंडेला। ये याद रखना, ज्योति तीव्रता का ऐसे ही मात्रक क्या है? ज्योति तीव्रता का ऐसे ही मात्रक है कंडेला। फिर दूसरा आपके पदार्थ की मात्रा का ऐसे ही मात्रक, पदार्थ की मात्रा चाहे कोई भी पदार्थ हो उसकी मात्रा का ऐसे ही मात्रक है मोल है। कौन है साथियों? मोल। कोई भी पदार्थ है उसका अपन वैसे पदार्थ अलग अलग माप सकते हैं, ठोस गैस द्रव के अलग अलग मापन कर सकते हैं, लेकिन उनका कॉमन जो मात्रक है वो कौन है? मोल है। अगर बात समझे तो पदार्थ की ऐसे ही मात्रक, पदार्थ की मात्रा ऐसे ही मात्रक क्या है? मोल। अब साथ ही जो सात मात्रक हैं वो आपको याद रखने हैं। ठीक है। द्रव्यमान का किलोग्राम केजी, आपकी लंबाई का मीटर, ठीक है, उसके बाद समय का सेकंड, ताप का केल्विन, ताप का केल्विन जरूर याद रखना। फिर उसके बाद अपन विद्युत धारा का एम्पियर, ज्योति तीव्रता का कंडेला, ये भी बहुत जरूर याद रखना है, और पदार्थ की मात्रा का मोल। ये सात जो मूल भौतिक राशियों के ऐसे ही मात्र पढ़ने के बाद आपको और मात्र नहीं पढ़ने हैं, पढ़ना सीखना है। अब देखना ये सात मूल भौतिक राशियां के मात्रक बताने के पीछे क्या कहानी है कि हमें पढ़ना है कि मात्रक है उनकी पद्धतियां पढ़नी, मात्रकों की पद्धतियां। तो मात्रकों की पद्धतियों की अपन बात करते हैं तो मात्रकों की पद्धतियों के तीन नाम आपने सुन रखा होगा। एक तो एम के एस, एक सीजीएस और एक एफपीएस, और जो मैन है वो है एसआई, सिस्टम इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय मात्रक पद्धति। अब एम के एस क्या होता है, सीजीएस क्या होता है, एफपीएस क्या होता है और एसआई क्या होता है, ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि कभी कभार आप पूछे तो इसका सीजीएस पद्धति में मात्रक क्या, जब आपको पता ही नहीं कि सीजीएस होता क्या है और फिर आप उसका उत्तर कैसे दोगे। तो पहले ये चार जो प्रकार होते हैं उनके बारे में आपको समझाता हूँ। तो जो तीन भौतिक राशियां हैं, कौन कौन सी स्टार वाले तीन, एक तो आपके लंबाई, फिर आपके द्रव्यमान और फिर समय। अपन बात करते हैं लंबाई, द्रव्यमान और समय। तो लंबाई को अपन यदि मीटर में मापते, किसमें, मीटर में, और द्रव्यमान को अपन किलोग्राम में मापे, किसमें, किलोग्राम केजी में, और समय को सेकंड में मापे। यहाँ से जो पत्ती आती है वो पद्धति निकल के आती है मीटर का एम, किलोग्राम का के और समय का एस, एम के एस पत्ती। इसका मतलब एम के एस पत्ती में लंबाई का मापन मीटर में, द्रव्यमान का मापन किलोग्राम में और समय का मापन सेकंड में करते हैं। और इसी कारण इस पत्ती का नाम क्या पड़ा, एम के एस पत्ती। यदि अपन लंबाई का मापन मीटर में ना करके सेंटीमीटर में करें, किसमें करें, सेंटीमीटर में, सीएम में, और द्रव्यमान का जो मापन किलोग्राम में ना करें, किसमें करें, ग्राम में, किसमें करें, ग्राम में, और समय का मापन सेकंड में करें, तो यहाँ से जो पत्ती निकल के आती है वो कौन सी आएगी साथियों, वो आएगी आपके सेंटीमीटर का सी, ग्राम का जी और सेकंड का एस। वो पत्ती कौन सी आएगी, सीजीएस पत्ती। अर्थात सीजीएस पत्ती में अपन लंबाई का मापन किस में करते हैं, सेंटीमीटर में, द्रव्यमान का मापन किस में करते हैं, ग्राम में, और समय का मापन किस में करते हैं, सेकंड में। इसका नहीं पत्ती का नाम हमने क्या दिया, सीजीएस दिया है। यहाँ से सवाल पूछिए कि सीजीएस पत्ती में द्रव्यमान का मात्र कौन सा है, द्रव्यमान का सीजीएस पत्ती में मात्र कौन सा है, तो ग्राम है। अब मेरी बात को आराम से समझना। एक पत्ती और आती है फुट, मतलब एफपीएस पत्ती आती है। अपन लंबाई को मीटर तथा सेंटीमीटर में मापते हैं, लेकिन जो ब्रिटेन के लोग होते हैं वो लंबाई को मीटर तथा सेंटीमीटर में नहीं माप के फुट में मापते हैं। किसमें मापते हैं, फुट में। तो यदि मैं लंबाई का मापन मीटर में ना करके सेंटीमीटर में ना करके किसमें करूं, फुट में, किसमें करूं, फुट में।
ठीक है, और द्रव्यमान को किलोग्राम में और ग्राम में नहीं माप के किस मापूं? पाउंड में। ब्रिटेन वाले लोग द्रव्यमान को पाउंड में मापते हैं, लेकिन वो समय किसमें मापते हैं? सेकेंड में। तो यहाँ से जो पत्ती आती है, फुट का क्या आएगा? एफ, फुट का क्या आएगा? एफ, पाउंड का पी और सेकंड का तो एफ पी एस पत्ती। इसका मतलब आप डब्ल्यू डब्ल्यू ई देखना कभी, डब्ल्यू डब्ल्यू ई में जो रेसलर है उनका द्रव्यमान हमेशा पाउंड में वहाँ पे बताया जाता है, और एक पाउंड बराबर लगभग आपके चार सौ बावन ग्राम होते हैं। कितने ग्राम? चार सौ बावन ग्राम को अपन एक पाउंड कहते हैं। आधे किले से थोड़ा सा कम, पचास ग्राम लगभग कम। ठीक है, ये बात आपको समझ में आ जानी चाहिए कि यदि द्रव्यमान का मापन अपन पाउंड में करें, लंबाई का मापन फुट में करें और समय का मापन सेकंड में करें तो पत्ती कौन सी? एफ पी एस पत्ती। तो कभी कभार ऐसा भी हो सकता है कि आपको द्रव्यमान का एफ पी एस पत्ती में मात्र पूछ ले, आपको देना पाउंड। इतनी सारी पद्धतियां देने के बाद सन उन्नीस सौ इकहत्तर में, 1971 में एक पद्धति सामने आई दुनिया के सामने, जिसको हमने कहा S I unit, system international unit, अंतर्राष्ट्रीय मात्रक पद्धति। ठीक है, तो अंतर्राष्ट्रीय मात्रक पद्धति क्या है इस बात को समझना। जो अपन बार बार पढ़ रहे कि फलानी भौतिक राशि का ऐसे ही मात्रक है, फलानी भौतिक राशि का ऐसे ही मात्रक है, तो अपन ये जो चीजें पढ़ रहे हैं एस आई क्या है? एस आई का मतलब है सिस्टम इंटरनेशनल यूनिट, अंतर्राष्ट्रीय मात्रक पद्धति। अंतर्राष्ट्रीय जो मात्रक पद्धति है इसका प्रचलन कब से स्टार्ट हुआ? इसका प्रचलन हुआ आपके 1971 में। 1971 में इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? सिस्टम इंटरनेशनल यूनिट, अंतर्राष्ट्रीय मात्रक पद्धति, अंतर्राष्ट्रीय मात्रक पद्धति। मेरी बात को आराम से समझना। अंतर्राष्ट्रीय मात्रक पद्धति है क्या? साथियों, जो अंतर्राष्ट्रीय मात्रक पद्धति है वो जो आपके पहले प्रचलन में थी एम के एस पद्धति, उसका परिवर्धित व परिशोधित रूप है। मतलब जो एम के एस पद्धति में जो कमियां थी उसको सुधारा गया और उस पद्धति को आगे बढ़ाया गया, तो हमारे सामने एक नई पद्धति आई है एस आई।
ठीक है, एम के एस पद्धति का परिवर्धित तथा परिशोधित रूप कौन है? एस आई है। मतलब एम के एस पद्धति में जो कमियां थी उनमें सुधार किया गया और उस पद्धति को आगे बढ़ाया गया। हमारे सामने एक नई पद्धति आई, एस आई पद्धति, सिस्टम इंटरनेशनल यूनिट, जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। फलाने का ऐसे ही मात्रक, फलानी भौतिक राशि का ऐसे ही मात्रक बताइए। तो ये सबसे ज़्यादा कौन सा पढ़ना है? ऐसे ही पढ़ना। कौन सा पढ़ना है? ऐसे ही। उसके बाद सी जी एस पढ़ना है। दो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। कभी कभार आपको एफ एस पद्धति में भी मात्र पूछा जा सकता है, ये ध्यान रखना। एम के एस अब नहीं पूछा जाता है क्योंकि एम के एस की जगह कौन आ गया है? एस आई आ गया है। इसका मतलब आप कोई पूछे द्रव्यमान का ऐसे ही मात्रक कौन है? मीटर। एम के एस वाला द्रव्यमान का ऐसे ही मात्रक कौन है? के जी है, सॉरी। और लंबाई का ऐसे ही मात्रक कौन है? मीटर। और समय का कौन है? सेकंड। और सात जो मूल भौतिक राशि है उनके ऐसे ही मात्रक मैंने अभी आपको पढ़ाए हैं। सात मूल भौतिक राशियों के ऐसे ही मात्रक आपको याद रखने हैं। और ये पद्धतियाँ क्या हैं इसको एक बार थोड़ा पढ़ना है, नॉलेज के लिए पढ़ना है, ताकि आप जान सको कि रियल में चीज़ें क्या है। आ गई बात समझ में? अब अपन थोड़ा, मैंने पहले ही बताया कि सात मूल भौतिक राशियाँ पढ़ने के बाद मैं आपको मात्रक कैसे बनाते हैं ये मैं आपको सिखाऊंगा। मात्रक कैसे बनाते हैं चलिए देखना। चाहते हो किसी भी भौतिक राशि का मात्रक बनाना है तो उस भौतिक राशि का जो सूत्र है, उस जो भौतिक राशि का सामान्य सूत्र है वो आपको आना चाहिए। पहले इस बात को ध्यान रखना। जैसे आपको चाल का ऐसे ही मात्रक बनाना, ऐसे समझते हैं चाल का ऐसे ही मात्रक बनाना, तो चाल ऐसे ही मात्रक, चाल बराबर क्या होता है? दूरी बटा समय। अब मेरे को बताओ दूरी क्या है? सर दूरी एक प्रकार की लंबाई है। दूरी एक प्रकार की क्या है? लंबाई। दूरी एक प्रकार की लंबाई है। लंबाई आपने मूल भौतिक राशि में पढ़ा है, तो लंबाई का ऐसे ही मात्रक क्या होता है? मीटर। लंबाई का ऐसे ही मात्रक क्या होता है? मीटर। तो लंबाई का ऐसे ही मात्रक सर आ जाएगा मीटर। फिर आपको जैसा सूत्र में वैसे ही रखना है, बट्टे का बट्टा। और समय का ऐसे ही मात्रक क्या है सर? समय का ऐसे ही मात्रक है सेकंड। क्या है? ये मूल भौतिक राशि में आपने पढ़ा है, इसकी क्या आ जाएगा नीचे सेकंड। ये आपके चाल का सूत्र बन गया मीटर। इस बट्टे को अपन साइंस में बोलते हैं प्रति। क्या बोलते हैं? प्रति, मीटर प्रति सेकंड। क्या बन गया मात्रक? मीटर प्रति सेकंड। ये आप ये भी आ सकता है मीटर प्रति सेकंड ऐसे भी लिखा, या मीटर प्रति सेकंड ऐसे भी लिखा आ सकता।
या इसको ऐसे भी लिखा आ सकता मीटर प्रति सेकंड, ऐसा भी आ सकता है। अच्छा, एक और रूप इसका और एग्जाम पूछा जा सकता है कि आप इस सेकंड को ऊपर लेके जाओ तो सेकंड के ऊपर अभी क्या पावर है, वन, ऊपर जाने पर क्या बन जाएगा, माइनस वन, मीटर सेकंड की power minus one, metre second inverse, ये भी पूछा जा सकता है। सारे के सारे मैं आपको अभी समझा रहा हूँ कि अपन बनाते कैसे हैं, तो उस भौतिक राशि का आपको सूत्र आना चाहिए। सूत्र भी आ जाएगा जब हम कंप्लीट फिजिक्स पढ़ेंगे तो मैं आपको बताऊंगा सूत्र कैसे बनाते हैं, परिभाषा से सूत्र कैसे बनाएं, किसी भौतिक राशि का सूत्र से वापस मात्रक कैसे बनाएं, सारी चीज़ें एक दूसरे के इर्द गिर्द घूमती है फिजिक्स में। तो वो आगे बात करेंगे, लेकिन एक बार सिर्फ और सिर्फ आपके माइंड में डाल रहा हूँ कि मात्रकों को रटना नहीं है, क्योंकि आर्मी जीडी के और जो नर्सिंग असिस्टेंट के जो बच्चे होते हैं, आर्मी के जो बच्चे होते हैं, वो क्या करते हैं, मात्रकों की लिस्ट बना के अपने जो जहाँ पे वो सोते हैं वहाँ पे दीवार पे लगाते हैं। मैंने बच्चों को पूछा ऐसा क्यों करें कि सर मात्रक हमें रटने पड़ते हैं, हमें जहाँ पे भी पढ़े उनके उन्होंने माइंड में एक ही बात डाली कि मात्रक तो आपको याद करने हैं, और वो जो बात है बच्चों के माइंड में फिट हो गई है, एक फोल्डर बन गया है नया कि हमें तो मात्र रटने हैं रटने हैं, क्योंकि किसी ने उनको मात्र निकालना सीखा ही नहीं। तो अब आपको मैं बोल रहा हूँ कि आपको मात्र रटने नहीं है, मात्र बढ़ना सीखना है। अगर आपने मात्र बढ़ना सीखा तो कैसा भी कोई नई भौतिक राशि का मात्र भी पूछ लें तो वो आप वहां पे सही कर दोगे, और रटोगे तो रटा हुआ नहीं याद आया तो भी गड़बड़ है, और कोई नया आ गया तो भी गड़बड़ है। इस बात को आप समझो। जैसे अपन को आज वेग का बढ़ना, किसका वेग का मात्र बढ़ाना है, वेग बराबर क्या होता है, विस्थापन बटा समय। अब विस्थापन का मात्रक क्या होता है, विस्थापन होता क्या, विस्थापन होता है दो बिंदुओं के बीच की सीधी व न्यूनतम दूरी क्या कहलाती है, विस्थापन कहलाती है। दो बिंदुओं के बीच की सीधी व न्यूनतम दूरी, जैसे आप इधर इधर चल रहे हो, इधर ऐसे ऐसे चल के यहाँ पे पहुंच गए, तो व्यक्ति द्वारा तय के पथ की लंबाई क्या कहलाती है, दूरी कहलाती है। जबकि उसने जहाँ से चलना स्टार्ट किया प्रारंभिक बिंदु और जहाँ पे वो रुका अंतिम बिंदु, उसके बीच की सीधी और न्यूनतम दूरी क्या कहलाता है, विस्थापन। तो ये आपका विस्थापन हो गया और ये आपकी क्या हो गई, दूरी हो गई। अब मेरे को बताओ विस्थापन एक प्रकार की क्या दूरी तो है, और दूरी का अभी हमने मात्र निकाला था मीटर, विस्थापन का सही मात्र क्या होगा, मीटर। और नीचे कौन है, नीचे सर समय है, क्या है समय, और समय का सही मात्र क्या होता है, सेकेंड होता है।
इसको आप सॉल्व करोगे मीटर प्रति सेकंड, या इसको मीटर को ऊपर लेके जाओ, सेकंड को ऊपर लेके जाओगे तो सेकंड मीटर सेकंड की पावर कितना हो जाएगा, minus one metre second inverse, ये भी हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपके वेग का हो गया। तो वेग और चाल का ऐसे ही मात्र तो सामान्य होता है। सर फर्क क्या है, चाल एक अदिश राशि और वेग आपकी एक सदिश राशि। चाल में दिशा नहीं होती जबकि वेग में दिशा होती है। फर्क इतना ही है, बाकी कोई फर्क नहीं। कोई आपको एग्जाम पूछ ले कि त्वरण का फॉर्मूला, त्वरण का आपको मात्र निकालना है, त्वरण ये तो पक्का ही पूछा जाता है सबसे। आर्मी का आपके वायरल क्वेश्चन है त्वरण, ऐसे ही मात्र बताइए, त्वरण का सूत्र भी पूछा जाता है, ऐसे ही मात्र भी पूछा जाता है। तो एक दिन अपन जब त्वरण के बारे में मूल भौतिक राशियाँ पढ़े, बेसिक फिजिक्स, उसमें अपना त्वरण टॉपिक उसकी पूरा कंप्लीट डिटेल पढ़ेंगे त्वरण होता क्या है। अच्छा, त्वरण की अपन बात करते हैं। त्वरण क्या होता है, वेग में परिवर्तन अपॉन समय, वेग में परिवर्तन अपॉन। अब इसके फॉर्मूले में कौन कौन सी भौतिक राशियां आ रही है, पहले इसकी पहचान करो सर। एक तो वेग आ रहा है और एक क्या आ रहा है, समय आ रहा है। ठीक है, और वेग, वेग का ऐसे ही मात्रक क्या होता है सर, अभी हमने वेग का ऐसे ही मात्रक निकाला मीटर प्रति सेकंड, तो वेग का हो जाएगा मीटर प्रति सेकंड, क्या हो जाएगा, मीटर प्रति सेकंड। ठीक है, और समय का क्या हो जाएगा सर, समय का सेकंड। देखो इसको सॉल्व कैसे करते हैं, इसको कैसे सॉल्व करते हैं, देखो ऊपर अंश बटा हर, नीचे भी अंश बटा हर कर दो, अंश बटा हर हो गया। और जब दो भिन्न एक दूसरे के भाग में होती है तो नीचे वाली भिन्न पलट के गुणा हो जाती है, मीटर प्रति सेकंड, और ये पलट के गुणा हो जाएगा मीटर प्रति सेकंड इसको। ठीक है, ये आपके त्वरण का ऐसे ही मात्र होगा। इसको, अ, सेकंड के ऊपर लेके जाओ, सेकंड की पावर कितना हो जाएगा, माइनस दो मीटर सेकंड की पावर माइनस दो। आ गई बात समझ में। तो ये भी आपने त्वरण का सूत्र बना, त्वरण का मात्र बना दिया। अगर आपको कोई बल का पूछे, बल का ऐसे ही मात्र क्या होता है, तो बच्चे रट लेते न्यूटन होता है, लेकिन ऑप्शन में न्यूटन नहीं दिखेगा तब समस्या होगी ना। जब ऑप्शन में न्यूटन दिखे ही नहीं और मात्र का जगह दूसरा रूप, तो फिर समस्या आएगी। तो कैसे देखना, बल का सूत्र क्या होता है, एफ बराबर क्या होता है, माँ। हमारा बल हमारी ताकत कौन, हमारी माँ तो है। एफ बराबर क्या होता है, माँ। एफ क्या है, एफ है बल। एम कौन है, एम है द्रव्यमान, और इंटू ए कौन है, ए सर त्वरण है।
अब अपन को इसका ऐसे ही मात्रा निकालना, तो बल के फॉर्मूले में जो भौतिक राशि है उनके ऐसे ही मात्रा आने से द्रव्यमान का ऐसे ही मात्रा क्या होता है? द्रव्यमान का ऐसे ही मात्रा होता है केजी, और त्वरण का ऐसे ही मात्रा क्या होता है? मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। KG into metre पर सेकेंड स्क्वायर बल का ऐसे ही मात्रक होता है। अच्छा, फिर एक वैज्ञानिक थे सर आइजैक न्यूटन, जिन्हें अपन भौतिक विज्ञान के जनक कहते हैं, father of physics. Sir Isaac Newton ने फिजिक्स में बहुत खूब सारे अच्छे काम किए। उन्होंने गुरुत्वाकर्षण के बारे में बताया, उन्होंने न्यूटन की गति के नियम दिए अर्थात उनके बारे में बताया। उनको भी समान रेस्पेक्ट देना बहुत ही ज़रूरी था। इस कारण तो K G into metre पर सेकंड स्क्वायर है, उसको सर आइजैक न्यूटन के सम्मान में क्या बोला गया? न्यूटन बोला गया। और बल का ऐसे ही मात्र क्या बन गया? न्यूटन। अब सब बच्चे याद तो कर लेते हैं न्यूटन, लेकिन ये भी ध्यान रखना कि न्यूटन बना किससे? के जी इंटू मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर से। तो कभी कभार ऑप्शन में ये भी मिल सकता है बल का ऐसे ही मात्र K G into metre पर सेकेंड स्क्वायर, क्यों क्या बोला? न्यूटन। और फिजिक्स में जितने भी भौतिक राशियों के ऐसे ही मात्रक वैज्ञानिकों के नाम से दिए गए हैं, उनमें हमें उस वैज्ञानिक के नाम का कैपिटल अक्षर लिखना है, कैपिटल एन लिखना, कोई छोटा एन नहीं लिखेगा। आ गई बात समझ में? हाँ, तो ये अपन ने अभी मात्रक बनाना अपन सीख रहे हैं। मैं आपको ये सिखा रहा हूँ कि मात्रक बनाते कैसे हैं। तो अब आपको ये जो चार मात्रक हमने बनाए हैं, वहां से समझ में तो आ गया कि मात्रक बनाए जा सकते हैं, बहुत ही सरलता से बनाए जा सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप चल के। आगे की क्लास में अपन जितनी भी भौतिक राशि है उन सबके ऐसे ही मात्रक बनाएंगे। हालांकि ऐसे ही मात्रक बनाने के लिए हमें उस भौतिक राशि का जो फॉर्मूला है, सूत्र है, वो थोड़ा याद रखना है। और वो भी अभी ऐसा नहीं है कि अपन जरूरी याद ही करें, जैसे जैसे अपन टॉपिक पढ़ेंगे ऑटोमेटिक अपन को सूत्र याद होते जाएंगे। लेकिन ये जो टॉपिक है मैं आप इसलिए पहले पढ़ा रहा हूँ कि पहले पढ़े टॉपिक आप बार बार पढ़ते हैं, हमेशा ध्यान रखना। स्टूडेंट क्या करते हैं, जो पहले दिन पढ़ाते हैं, जो कॉपी की जो स्टार्ट शुरुआत होती है ना, वो पेज तो बार बार पढ़ते हैं। इस कारण मैं ये चाहता हूँ कि ये जो पहले अपन टॉपिक पढ़े, आप ये बार बार पढ़ो, इस टॉपिक को अच्छा कर लो ताकि आप एक क्वेश्चन पक्का कर सके। ठीक है, तो आज अपन ने ये मात्रक बढ़ना सीखा है, आगे अपन और मूल भौतिक राशि के मात्रक पढ़ेंगे। और आज के लिए इतना ही। अगले जो, जो भी भौतिक राशि उनके ऐसे ही मात्र अपन अगली क्लास पढ़ेंगे। तो आज जो हमने पढ़ा है फिजिक्स, जो आपके आर्मी जीडी और नर्सिंग असिस्टेंट की जो फिजिक्स थी, इस क्लास को अपने साथियों के साथ अधिक से अधिक शेयर करना।
और अपने साथ सभी को बता देना कि प्रतिज्ञा क्लासेज के ऑनलाइन और डिजिटल प्लेटफॉर्म उस पर आज से आपके आर्मी जीडी और नर्सिंग असिस्टेंट की जो फिजिक्स है वो रेगुलर आती रहेगी। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।